जो पढ़ाई का स्तर होना चाहिए वो नहीं हो पा रहा है। शिक्षक की भर्ती जिस बड़े पैमाने पे होनी चाहिए थी वो नहीं हो पा रही। सरकार जानबूझ करके पेपर कैंसिल पेपर लीक कराती है जिससे कि उन्हें नौकरी न देना पड़े। बेरोजगार इस बार और शिक्षक दोनों मिलकर के भारतीय जनता पार्टी का उत्तर प्रदेश सफाया करेंगे। जो इनकी एजुकेशन पॉलिसी है वो भी गरीबों को गरीब पढ़ाई से दूर करने की है। मुझे याद है कि बच्चों को कुक्ड हॉट मील मिले, गर्म खाना मिले, इसके लिए लगातार किचन बनाने का काम शुरू हुआ था। और अक्षय पात्रा जैसी संस्थाएं जो इसमें काम अच्छा कर रही हैं उनको जोड़ने का काम हुआ था। लखनऊ शहर में ही डेढ़ लाख से ज़्यादा बच्चों को गर्म खाना कैसे प्राइमरी स्कूल में पहुंचे उसकी व्यवस्था की थी समाजवादी सरकार ने, और ऑटोमेटिक किचन बनी थी। और इसी तरह की किचन हर जिले में बननी थी जिससे कि बच्चों को समय पर और गर्म खाना खाने को मिल जाए। इस सरकार ने वो भी योजना रोक दी। जो पढ़ाई का स्तर होना चाहिए वो नहीं हो पा रहा है। शिक्षक की भर्ती जिस बड़े पैमाने पे होनी चाहिए थी वो नहीं हो पा रही। इनके इंटरमीडिएट स्कूल में बच्चे कम पढ़ने जा रहे हैं, एडमिशन कम लिए हैं। पॉलिटेक्निक में कम एडमिशन हुए हैं, I T I में कम एडमिशन हुए हैं, इंजीनियरिंग कॉलेजेस में कम एडमिशन हुए हैं। तो आखिरकार अगर इसमें एडमिशन नहीं हो रहे हैं तो बच्चे पढ़ने कहाँ जा रहे हैं? और फिर अगर पढ़ लिख भी लें, डिग्री भी हासिल कर लें तो नौकरी नहीं मिल पा रही है। तमाम परीक्षाएं उनके पेपर लीक हो गए। जितनी भी परीक्षाएं हुई हैं उत्तर प्रदेश में सब पे उंगली उठी है और पेपर लीक हुए हैं, कैंसिल करनी पड़ी सरकार को। सरकार जानबूझ करके पेपर कैंसिल पेपर लीक कराती है जिससे कि उन्हें नौकरी न देना पड़े। बेरोजगार इस बार और शिक्षक दोनों मिलकर के भारतीय जनता पार्टी का उत्तर प्रदेश सफाया करेंगे।